की कहानी बहुत ही इंस्पायरिंग है क्योंकि उन्होंने अपना क्लास 11th पूरी तरह से बर्बाद कर लिया था और उसके बाद क्लास ट्वेल्थ के अंदर ही ट्वेल्थ और 11th दोनों का सिलेबस कवर किया और पहले अटेम्प्ट के अंदर neet में टॉप रैंक हासिल की।
So hey guys, this is Vaibhav, a first year MBBS student at VMMC and Safdarjung Hospital, Delhi. So आज का वीडियो स्पेसिफिकली होने वाला है उन एस्पिरेंट्स के लिए जिन्होंने अपनी 11th waste कर दी है। और ये एक ऐसा टॉपिक है जिससे मैं मतलब बहुत ज़्यादा रिलेट फील करता हूँ, क्योंकि मैंने भी अपना दिसंबर तक का most of the time waste ही कर दिया था और जनवरी से ही मैंने अपनी थोड़ी बहुत प्रिपरेशन शुरू की। मेनली मैंने अपनी प्रिपरेशन ट्वेल्थ में ही की थी। तो आज उन्हीं से रिलेटेड बात होने वाली है, तो जो इस चीज़ से रिलेट करते हैं वही एंड तक बने रहना। बाकी के लोग जाके फिजिक्स के सवाल वगैरह सॉल्व करो, उसमें टाइम लगाओ, वो ज़्यादा फ्रूटफुल होगा तुम्हारे लिए, ठीक है। और एक और चीज़ मैं पहले ही तुम्हें क्लियर कर दूं कि भाई ये कोई एक स्पेसिफिकली स्ट्रेटेजिक वीडियो नहीं होने वाली है। अगर तुम सिर्फ स्ट्रेटेजी जानना चाहते हो तो उसके लिए बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, तुम जाके देख सकते हो। यहाँ पे मैं बात करूँगा स्ट्रेटेजी की, साथ में माइंडसेट की, because अगर इन दोनों का कॉम्बिनेशन तुम इफेक्टिवली बना पाते हो तो तुम्हारा सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो इसी नोट के साथ शुरू करते हैं इस वीडियो को, let's begin. सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, तुम्हें ये आइडेंटिफाई करना है कि वो मेन कारण क्या था जिस कारण तुमने अपना इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट किया, ठीक है। अब तुमने अगर अपनी 11th waste किया तो उसका कुछ तो कारण होगा, हो सकता है वो कोई हेल्थ इशू हो या गेमिंग्स वगैरह या कोई और डिस्ट्रैक्शन हो, ठीक है। लेकिन जैसे मेरे केस में था कि आ, मैं गेमिंग में बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्टेड था और भी बहुत सारे डिस्ट्रैक्शन थे, केयरलेसनेस थी, जिस कारण मैं मैंने अपना इतना टाइम वेस्ट किया। तो तुम्हें भी उस कारण को ढूंढना है और उसको हटाना है, ताकि ऐसा ना हो कि तुम बहुत जोश में शुरू तो करो कि यार अब बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे, अब सब कुछ फोड़ डालेंगे, लेकिन फिर वही जोश धीरे धीरे ठंडा होने लगे और वो डिस्ट्रैक्शन तुम पे हावी होने लगे और तुम फिर से वही हाल कर दो अपनी ट्वेल्थ का भी, ठीक है। इसके बाद तुम्हें क्या करना है, तुम्हें अपने चैप्टर्स को तीन में डिवाइड करना है, एक स्ट्रॉन्ग चैप्टर, एक इंटरमीडिएट चैप्टर्स और एक वीक चैप्टर्स। और जो स्ट्रॉन्ग चैप्टर है उन पे तुम्हें सबसे पहले ध्यान देना है। स्ट्रॉन्ग चैप्टर्स को और स्ट्रॉन्ग करो, अच्छे से रिवाइज करो, ठीक है। अब ऐसे में क्या होता है ना कि मैंने एक गलती कर दी थी, वो चीज़ तुम मत करना। मैंने क्या किया, मैंने सोचा कि जो ये जनवरी से मार्च अप्रैल तक का जो मेरे को टाइम मिल रहा है उसमें मैं अपनी पूरी 11th पूरी कर लेता हूँ, मैं सब कुछ पढ़ लेता हूँ। इससे क्या हो जाता है, इसमें हमें ना सब कुछ पढ़ने की जगह हम कुछ भी नहीं पढ़ पाते। इससे क्या होता है कि तुम्हें सुपरफिशियल नॉलेज तो हो जाएगी सब चैप्टर्स की, बट किसी भी चैप्टर की तुम डीप नॉलेज नहीं कर पाओगे, जिससे फिर तुम्हें उसको आगे रिटेन रखने में दिक्कत आएगी और तुम उसको लॉन्ग टर्म के लिए याद नहीं रख पाओगे। इसलिए पहले अपने स्ट्रॉन्ग चैप्टर्स को और स्ट्रॉन्ग करते जाओ और उनको बिल्कुल इस तरह से बना लेना कि उनको तुम्हें बार बार बाद में रिवाइज करने की ज़रूरत ना पड़े, तुम एक आधा बार रिवाइज करो तो भी तुम्हारा काम चल जाए, ठीक है।
इसके बाद तुम्हें फोकस करना है इन चैप्टर्स के ऊपर, ठीक है। तो ये क्या है, ये वो चैप्टर्स हैं जिनसे तुम्हारे जो ट्वेल्थ के कंसेप्ट्स हैं बहुत ज़्यादा रिलेटेड होंगे। ये ट्वेल्थ के कंसेप्ट्स में बहुत ज़्यादा बार तुम्हें यूज़ होते हुए दिखाई देंगे, तो इनको बहुत अच्छे से कर लेना है तुम्हें। अब ये चाहे तुम्हारे वीक चैप्टर्स की लिस्ट में हो, चाहे इंटरमीडिएट चैप्टर्स की लिस्ट में हो, तुम्हें इनको बहुत अच्छे से करना है। अगर वीक हैं तो तुम्हें इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देना है। अब तेरह चैप्टर्स हैं और तुम्हारे पास तीन महीने हैं इनको करने के लिए, तो ये कोई मतलब ज़्यादा हार्ड नहीं है तुम्हारे लिए, आसानी से तुम इतना तो कर ही सकते हो। हाँ, हो सकता है शुरुआत में तुमको थोड़ी तकलीफ़ आए, तुम्हारी एफिशिएंसी नहीं बन पा रही होगी, लेकिन जब कंसिस्टेंटली पढ़ोगे तो एफिशिएंसी भी इंक्रीज़ करती रहेगी। अभी क्वेश्चन प्रैक्टिस पे ज़्यादा ध्यान मत देना, मेन तुम्हारा ध्यान होना चाहिए कि तुम जो भी पढ़ो उसको लंबे टाइम तक तुम रिटेन कैसे रखोगे। अब तुम जब इन चैप्टर्स को अच्छे से पढ़ चुके होगे तो एक तो तुम्हारा कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्टअप होगा, और उससे भी बड़ी बात यह है कि जब तुम ट्वेल्थ पढ़ने जाओगे अपनी, तब तुम्हें बहुत आसानी फील होगी, क्योंकि तुम्हें बहुत सारे कंसेप्ट पहले से आ रहे होंगे, और ये फिर तुमको अपना आगे का कोर्स कंप्लीट करने को भी और मोटिवेट करेगा। और तुम जहाँ से भी पढ़ो उसका जो फर्स्ट बैच हो उसी को ही ज्वाइन करना। काफ़ी सारे लोग ये करते हैं कि अभी तो हम अपना वो पढ़ लेते हैं जो हम पढ़ रहे हैं, यानी 11th को कंप्लीट कर लेते हैं, फिर ट्वेल्थ का कोई लेट बैच ज्वाइन कर लेंगे और उसको कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन ये बहुत गलत तरीका है। तुम्हें ट्वेल्थ को जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी करना है, फिर जो बाकी का टाइम बचता है उसको तुम्हें 11th के लिए लगाना है, ठीक है। तो इसलिए फर्स्ट बैच ज्वाइन करना जहाँ से भी तुम पढ़ रहे हो। अब हो सकता है कि तुम डमी स्कूल से पढ़ो या रेगुलर स्कूल से पढ़ो, तो मैं अगर रिकमेंड करना चाहूँ तो मैं रिकमेंड करना चाहूँगा कि तुम डमी स्कूल से पढ़ो, उससे तुम्हें ज़्यादा टाइम मिलेगा अपनी 11th को देने के लिए। लेकिन अगर तुम डमी स्कूल नहीं अफोर्ड कर सकते, तुम्हें जाना ही पड़ेगा किसी कारण से स्कूल, तो कोई दिक्कत नहीं है, रेगुलर स्कूल से भी बहुत अच्छी रैंक्स आती है, बट तुम्हें उसके लिए अब ज़्यादा मेहनत पुट इन करनी पड़ेगी। पहली प्रायोरिटी अपनी ट्वेल्थ को देना ज़रूर से, उसमें बहुत अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस वगैरह करना। और जब तुम क्वेश्चन प्रैक्टिस करो तो चाहे 11th की करो चाहे ट्वेल्थ की करो, अब तुम्हारे पास इतना टाइम नहीं है कि तुम बहुत आउट ऑफ NCERT जाओ, तुम्हें NCERT based question practice करनी पड़ेगी। और इसके लिए मैं तुम्हें रिकमेंड करना चाहता हूँ कि तुम नीट प्रेप एसेंशियल का NCERT Abhyas Batch. अब इसमें क्या है, अब इसमें तुम NCERT के पेज वाइज फिल्टर लगा के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। जो क्वेश्चन तुम गलत करो उसके तुम्हें Video Solutions और ऑडियो सॉल्यूशंस भी अवेलेबल हैं अपार्ट फ्रॉम टेक्स्ट सॉल्यूशंस। तुम्हें ये भी बता दिया जाता है कि तुमने जो वो क्वेश्चन गलत किया है वो NCERT की किस लाइन से था। और फिजिक्स और केमिस्ट्री में जो न्यूमेरिकल्स होते हैं उनमें तुम्हें स्टेप्स, स्टेप्स ऑफ कैलकुलेशन भी मिल जाते हैं, जिनसे तुम पता कर सकते हो कि तुमने कहाँ पे एक्चुअली में गलती की थी। साथ ही इसका एक नया फीचर आया है जो कि है PYQ marked NCERT, यानी कि NCERT के टेक्स्ट में तुम्हें वो वो लाइंस मार्क्ड मिल जाएंगी जो कि PYQs रह चुके हैं, ठीक है। और तुम उस पर क्लिक करके तुम जो वो मेन PYQ था, कौन से साल में आया था, उसमें क्या आंसर था, वो भी चेक कर सकते हो। और सिर्फ NCERT की टेक्स्ट से नहीं, NCERT के एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पलर्स से भी जो भी PYQs आए हुए हैं वो भी तुम्हें मार्क्ड मिल जाएंगे और ये तीनों ही सब्जेक्ट में रहेगा। अभी के लिए ये PYQ marked NCERT वाला फीचर बिल्कुल फ्री है, तो तुम जाके चेकआउट जरूर कर लेना, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब शुरुआत में क्या करना, तुम ट्वेल्थ पे ही पूरा फोकस करना। धीरे धीरे जब तुम ट्वेल्थ को मैनेज कर पा रहे हो, तुम्हें एक्स्ट्रा टाइम मिल पा रहा हो, तब साथ ही साथ अपनी 11th शुरू करना और शुरुआत करना तुम हार्ड टॉपिक से। अब तुम बोलोगे कि हार्ड टॉपिक से क्यों शुरू करनी चाहिए, इससे अच्छा तो ईजी टॉपिक्स पहले कंप्लीट करें। लेकिन देखो क्या होता है कि अगर तुम अभी हार्ड टॉपिक्स नहीं पढ़ोगे तो तुम्हें एंड में आके पढ़ने पड़ेंगे और उस टाइम तुम्हारे ऊपर प्रेशर भी ज़्यादा होगा, तुम्हारे बोर्ड्स भी आ रहे होंगे और भी तुम्हारे जो बैकलॉग्स वगैरह बच रहे होंगे उनको कंप्लीट करना होगा। तो तुम उस टाइम पे हार्ड टॉपिक्स नहीं पढ़ पाओगे और ख़ासकर वो हार्ड टॉपिक्स जो तुम्हारे बोर्ड्स में भी नहीं पूछे जाने वाले। इसलिए हार्ड टॉपिक्स को अभी कर लो, ईजी टॉपिक्स को बाद में कर ला, तुम्हारे लिए बहुत आसान हो जाएगा। अब यहाँ पे हार्ड से मेरा मतलब है कंसेप्चुअल चैप्टर्स जो भी हैं, ठीक है। तो मैं ये लिस्ट दे देता हूँ। अब इसमें वो चैप्टर्स नहीं इंक्लूडेड हैं जो हम पहले ही कंप्लीट कर चुके हैं, जो कि पहले वाली लिस्ट में दिए थे, ठीक है। अब अगर तुम रेगुलर स्कूल जा रहे हो तो जो वीकेंड्स हैं उन पे इन चैप्टर्स को कंप्लीट करने की कोशिश करना, और जो डमी स्कूल वाले हैं वो वीकडेज पे भी एक या डेढ़ घंटा रोज का निकाल सकते हैं, ठीक है। अपनी ट्वेल्थ को तुम लोग बहुत स्ट्रांग रखना, टीचर्स जैसा बोले अच्छे से फॉलो करना, जो वो क्वेश्चन सॉल्व करने को बोले उनको ज़रूर करना, टेस्ट देते रहना। मतलब ट्वेल्थ को इस तरह से कर देना कि बाद में एक ऐसा टाइम आए कि मतलब तुम्हें ट्वेल्थ को अगर तुम नहीं भी उठाओ, तुम सिर्फ 11th पे फोकस करो तो भी तुम्हें ज़्यादा परेशानी ना आए। और ये फिर तुम्हें बहुत हेल्प करता है, जैसा कि इसने मुझे भी हेल्प किया था। मैंने अपने लास्ट के टाइम पे 11th को बहुत ज़्यादा टाइम दिया था और 12th को मैंने टाइम बहुत रिड्यूस कर दिया था, because मेरी जो 12th थी वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी थ्रू आउट my preparation. अब इसके बाद जो तुम तुम्हें मैंने पहले बताया कि तुम फर्स्ट बैच ज्वाइन करोगे तो तुम्हारा वो बैच भी जल्दी ख़त्म हो जाएगा, तुम्हारा दिसंबर या जनवरी तक पूरा जो भी 12th का कोर्स है वो करा दिया जाएगा। अब इसके बाद का जो टाइम है वो तुम्हें उन चैप्टर्स के लिए देना है जो थोड़े इजी थे या जो इस लिस्ट में से तुम्हारे जो चैप्टर्स बच गए थे उनको करने पे, ठीक है। और पूरी तरह से अपनी 11th पे फोकस करना इस टाइम पे। इसके बाद तुम्हारे बोर्ड्स वगैरह भी आ जाएंगे तो तुम एक महीना पहले से बोर्ड्स वगैरह की भी तैयारी शुरू कर देना। अपने ट्वेल्थ के बोर्ड्स को एक अपॉर्चुनिटी की तरह लो जिसमें तुम अपनी ट्वेल्थ का अच्छे से रिवीजन कर रहे हो, ठीक है। और इसी के साथ लास्ट चीज़ मैं तुम्हें बताना चाहूँगा कि यार बस अपना हंड्रेड परसेंट दो, मैटर नहीं करता कि तुम्हें क्या मिला, मैटर करता है कि तुमने क्या अपना हंड्रेड परसेंट दिया था कि नहीं। 2024 में इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो कि जब तुम मेडिकल कॉलेज में जाओ और अपने पास्ट को मुड़ के देखो तो यार तुम भी मतलब चौंक जाओ कि यार इतनी मेहनत कैसे कर ली यार मैंने, कैसे चौदह घंटे पंद्रह घंटे पढ़ाई कर ली थी यार। So happy new year, I wish ये साल तुम्हारे लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए और बहुत फ्रूटफुल रहे ये साल तुम्हारे लिए। इसी नोट के साथ ख़त्म करते हैं इस वीडियो को, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.